भवानी मंदी नून होस्पिटल एंड रिसर्च सेंटर वर जीन जर चरिटीबल फाउंडेशन ट्रस्ट के संस्थापक लोड गुलाम नून की पाँचवी पुन्यति थी बड़ी साध्गी पून मनाई गई इस अउसर पर सभी नून स्थाफ वर प्रिशाशन दुआरा उनके चित्र पर पुश परपित कर उन्हें याद किया गया इस यादगार पल में नून होस्पिटल दुआरा नगरपालिका को मोक्ष वाहिनी रद भेट किया गया नून होस्पिटल के संस्थापक लोड गुलाम नून एक एसी शक्षिय थे जिन्होंने अपने देश ही नहीं बलकि साथ समंदर पार लंदन में भी अपनी अच्छाईयों का डंका बजाया है जिसके फल्सुरूप लंदन की महरानी दुआरा सरप्रथम उन्हें सर्व उसके बाद लोड की उपादी से नवाज़ा गया था चालावाड जीले के छोटे से कस्बे सुनेल में आज भी उनकी पैत्रक संपत्ति मोजूद है यह वही कस्बा है जहां उनका बजपन से ही लगाव रहा है गोरतलब है की सरनून का जन्म माया नगरी मुंबई में हुआ जहां उन्होंने अपने पुष्टेनी मिठाई के कारोबार को आगे बढ़ाते हुए अपनी प्रारंबिक शिक्षा हासिल की सत्तर के दशक में नून कुछ कर गुजरने के जुनून को अपने मन में समेटे हुए लंदन के सफर पर निकल पड़े जैसा कि आपको में पता तक आ रहे थे कि अभी फिलाल हम पहुँचे हैं सुनेल कस्बे में कि वह कस्बा जहां पर नून साब का परिवार प्रहता था और नून साब के परिवार के काफी जिए मृज़ूर आगाला, कैसे यहां करिव YEG नें जिवह बसा है कैसे यहां कैसे उनका प्रिषा यहां से बॉजंगे गया? यहांने हो लिए नहीं टोफिते उनका पहु के विग्देश लग किया है यहां कौन रेदा था फिलाल है यहां और बॉम्भाय रेदा रेदा था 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 हुनका यहां से दून साथ की जो पढ़ के वोगान यहां पर है। यहां आते जाते थे और बंबे में सिफ्ट हो गए जो जैसा कि इसके लिए किस तरहे का व्यापार उनके दादा परदाता है करते थे सर नून ने लंदन में अपनी हिम्मत और जजबे के साथ अपने मिठाई के कारोबार की निव रखी जहां मुंबई में बॉम्बे रोयल स्विट्स के नाम की सुगंद अब लंदन में बॉम्बे हल्वा के नाम से महकने लगी थी नून के मिठाई कारोबार की उचाईया अब आस्मा चुने लगी थी उनकी कमपनी द्वारा बनाए गए फ्रोजन फूड की सुगंद हवाई जहाज में भी मुसाफिरों को आकरशित करने लगी जहां लंदन की सबसे प्रसिद करी जो लोगों के सुवात को भाने लगी थी जिसके कारण उन्हें करी किंग के नाम से भी जाना जाने लगा नून अपने कारोबार के साथ सामजिक कारियों से भी जुड़े रहे उनके द्वारा किये गए विकास कारियों की बदोलत कई सारी संस्ताओं ने उन्हें अलग-अलग उपादियों से सम्मानित दिखिया साथ जीके नून साहब का प्रारम से ही शिक्षा और स्वास्त की और सर्वादिक ध्यान रहा लड़कियों की शिक्षा के बारे में भी वह सजग थे और इसलिए उन्हें अपने जीवन की जो कमाई थी वो इन दोनों क्षेत्रों में उन्हें लगाई जिसका उधारन आप देखते हैं नून उस्पिटल जो अपने आप में एक संस्ता बन करके आज काम कर रही है और जि होस्पिटल है इसकी स्तापना की जिसमें उनका उद्देश था कि यहां के जितने भी अंचल के गरीब लोग हैं उन तक स्वास सेवाएं और साधन वो पहुंचें अच्छे सच्छे डॉक्टर उपलग हूं और स्वास में या कूपोशन में जो हमारे सामने समस्याइं हैं इसी तरह स्कूल के मामले में उन्होंने एक बड़ा भावन बना करके कॉलेज को दिया है जो उन्होंने खुद बोलके कहा था कि यह मैं भावनी मंडी की जवानी को समर्पित करता हूं इसी तरह यहां के गल्स स्कूल में उन्होंने काफी निर्मान करवाया इनूतन स्कूल स्कूल में निर्मान कराया ग Laudy स्कूल में निर्मान करवाया वहाँ के सुनल में हेद्रिया स्कूल में उन्हें काफी युग दान दिए तो किताँ keeps और रहे हिए है कि इस्कोलर्शिप देते ये लंदन में भी का इंडियन थे उनको काफी पढ़ने मैं मदद कि तो उनका में थर्स्ट ये था इसके अलावा किसानों के उपर बें उनका ध्यान था और उन्होंने सुनेल खेत्र में करीब करीब चार एनिकट बनवाए जो केर इंडिया इंटरनेशनल फांडेशन के पॉलोगरेशन के साथ उन्होंनों बनाए जिसमें सबसे निकट यहां उससे कोई इस ही कहा है मैं एक प्रता है की मैं के अनदर मानवलता और सारे लोगों के प्रतिश Սसने सले था वो बार बार हर प्रकार की घटना में परिलक्षित होता है इंग्लेंड में उनसे मिलने के लिए लोगों को इंगेजमेंट पहले लेना पड़ता था टाइम लेना पड़ता था और तब जाके उनके मुलाकात हो सकती थी लेकिन भारत में छोटे से छोटा आदमी गरीब से गरीब आदमी के लिए उनके दर्वाजे खुले थे वो हर एक की बात सुन करके वो उसका निराकरन करने की कोशिस करते थे तो मेरे सामने ऐसे कही मोक्या है जब कही कौमन आदमी आकर के उनका 20-25-25 मिनिट तक उनको अपनी समस्यां सुल जाते सरनून ने लंदन में रहते हुए भी अपने वतन मस्तरजमी के लिए बहुत कुछ किया जहां उन्होंने महात्मा गांदी की निलाम हो रही पत्रावली को अपने साती मित्र के साथ खरीद भारत सरकार को सोब देश के प्रती अपना कर्तव विनिभाया सरजमी के प्रती प्यार यहां भी नहीं थमा तब सरनून ने अपनी मात्रभूमी के लोगों को एक नई सोगात देने का निर्णे लिया चार अप्रेल 2008 ये वो दिन था जब सरनून ने भवानी मंडी में उन हॉस्पिटल की स्थापना की जहां लगबग दो एकड जमीन पर सर्व सुईधाओं से युक्त विशाल्च किस सालई पनाया गया उनकी रूची हमेशा से स्वास्थ शिक्षा वख खेल पर रही नून साहब को बजपन से ही क्रिकेट का शोक रहा है जिसे देखते हुए नून परिवार ने उनकी याद में नून क्रिकेट अकादमी भी खोली में सुनेल और भौनिमेंडी की बीच में मैं स्वास्त और सिक्षा के शित्र में इसा काम करूं जो आजर और अमर हो जाए और आज इस अश्टाल को हम 12 साल बात देख रहे हैं कि उनका नाम अमर हो गया है लेकिन आज उनकी पांच्श – कुन्यौ नितिति पर हम उनको मिस MON करें दिय्स ट्रस्टी सातीं जो इसंसी है ओं만 रओंशी साफ है यह जो टीम बनी हुई है हमारी जो मैनेजिंग ट्रस्टी यह हमारे किस होस्पिटल के लिए दिन रात अपनी मेहनत करती है अभी जैसा कि यह कोरोना काल चल रहा था इसके तहद अभी जब इनकी पांची कुल्णिकिती की बारी आई तो इसमें यह निन्ने लिया गया कि यहा चर्चा हुई तो ऐसे लगा कि अभी जब कोरोना में मुत्ती हो जाती है तो लोग वो सव ले जाने में बहुत से कत्राते हैं कंदा देने में कत्राते हैं कि उस समय हमें मुक्तिधाम सेवा समीती है हमारे घुर्गाजी ठेकेदार और शंबुलाल जी ईयो साब और इसडिय आज नून होस्पिटल को लगबक पारा साल हो चुके हैं छोटे कजबे में लोगों को भेटर स्वास्त सेवाई gonna सके सर नून के इसी उधेश को उनके जाने के बाद अब उनकी बेटी जीनत हरनाल नून बखो भी पूरा कर रही है नून की इस बार पांचवी पुनितिती मनाई गई नून अब हमारे बीच नहीं रहे पर आज भी जिन्दा है तो उनकी महान सोच हुआ उनके द्वारा किये गए सामजिक सरोकार के काम नून उस्पिटल जो की आसपास के शेत्र में अपनी अमूप छाप छोड़ रहा है जैसा कि जो ऑस्पिटल यहां बना हुआ है यह पूरा सुसच्जित तरीके से और यहां पर हर सुईधा मरीजों को मौया हो रही है नून साब की आज पाच्वे पुनितिदी थी इस पाच्वे पुनितिदी के आउसर पर नून उस्पिटल हर कारे में अगरणी रहा है और हर शेत्र में अगरसर भी रहा है इसी के चलते आज नून साब की पाज़िक पुनितिभी पर नून प्रशाचन ने मौक्शुमाहिनी रथ नगरपालिका को फेट गया है नून साब पर एक सपना था कि शहर में कुछ ऐसा करके जाए जिससे लोग उने याद रखे वो ऐसी अस्ति थी जो हमेशा के लिए अमर हो गई और आज वो मरे नहीं लोगों को दिलों में जिन्ता है हम बात करेंगे नून आस्पिटल के वाइस प्रसिडेंट के खोश सर से जानेंगी किस तरह से सर को इतना समय अब भानी मंडी में हो गया उस समय से किस तरह के माहोल यहां रहें कैसे हालचाल यहां रहें और किस दोर से यह उस्पिटल गुजरा और आज जो बैतर सेवा यह उस्पिटल दे रहा है उनमें क्या-क्या भूमी का रही अब इता हुआ साथ मैं प्रेली यह लोग को दन्यवाद देवाद देमा जाता हुआ कि आप लोग में तो हमारा श्पिटल का आप निवे घ्ली अड्य में अप्टों का साथ जो है पुछिछ किए और आज लॉड दून का का एप श्री देश्य इस पार हमारा जो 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 जिन्जर चरिटरीबल फाउंडेशन ट्रस्टी जिन्जर नून अनाल ने रिसाइट कि हम लोग कुछ एक ऐसा कुछ इवोडिक काम करे कि यह जो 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 भी जो सोच है जो यह थोड़ा सा और एक्स्टेंट करें तो एक्स्टेंशन का तरफ नगर प यह रिग्वार्मेंट था एक मोक्ष भाहिनी भावानी मंडी शेत्र के लिए है नहीं अभी यह कोई अगर पेशेंट कोई अगर किसी का देहांत हो जाता है बहुत दुखकार बहुत दुखदा एक चीज है तो कंदे देने वाला आज भी भी साथ चोड़ देता है तो आप प एंबुलेंस जो हम लोग यूज करते नहीं है उसको हम लोग एक मोक्ष भाहिनी करके हम लोग नगर पालिका को दे और नगर पालिका इसका पूरी तरीका से इसका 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 करें कि यह जो भावानी मंडी का जो यह जो एक जो यह करोना काल में जो एक यहारा सामने बार बार प्रकट हुआ है तो इसमें हम लोग हम लोग इसे कुछ कर सके इसी तहत हम लोग आज एक अमारा जो अम्बूलेंस था यह करीब एक अट्रा बीस लाख रुपिया वाला एक एम्बूलेंस था जिसको हम पूरा रेनोवेट करके जो एक मुक्स बहाहीनी झाल यह उसे ने इस में भी कुछ इुडिक काम किया है कि इसमोर हम नी किया सोचा कि हर पेशेंट जो को फॉर ने चाल में जो आते हैं फिर फेश्यामार्च यह थोड़ा सा एक गाउं का से टाप होने का कारण क्या होता है कि सचेतन इताध थोरस से कम और का थेस्या हम नून हॉस्पिटल एक अस्पिताल नहीं, बलकि नून साहब की वो सोच है, जिसने काफी लोगों को स्वास्त के शेत्र में पहतर सेवाओं के साथ रोजगार देने का भी काम किया। सर नून अब हमारे बीच में नहीं रहे, पर उनकी यादें, उनके उतकरष्ट कारी आज भी देश और विदेश में याद रखे जाएंगे। सर नून के जीवन के सरानी कार्यों को शायद कुछ शब्दों में पूरा नहीं किया जा सकता, पर एसके मिडिया ने उन्हीं की यादों के पुलिंदों से, कुछ यादों को इस डोक्यूमेंटरी के मांध्यम से लोगों तक जीवन्त करने का एक छोटा सा प्रियास किया वेलेपिक और जालों ये इसलिग उन्हेपनिक टालेंगा हैं. व्यूशल से उनकारी विलत बांप सुनंता हैं, व्येके इंवली चेज़ एक दूप सकता हैं. लोगे में रदेंधिन अपया हैं. जब आखिए रहाना हैं, he hired a professional health care company to help with setting the standards and foundation. He believed that not a single life should go untreated for lack of money. He set up Zinser Charitable Foundation Trust, which runs this hospital for all people, no matter what, faith or caste. His sayings, hands that help are holier than lips that pray, so true. He believed in having good, loyal doctors and staff who would have the same values and principles to be able to look after and cater to all patient needs. He was a man who always gave back to society and never expected anything back in return. A very kind-hearted, generous, humble and good human being. I remember an incident just weeks before his passing, when all he wanted to do was come to Noon Hospital and his beloved Rajasthan. You could say this was his last wish. Sadly, it was not meant to be. Today, we take this greatest legacy forward and provide the same excellent and accessible health care to the ones who need it the most and where people's health is the top priority. The work Noon Hospital does is of great importance at any time, but especially now in this pandemic, by looking after so many of our patients and giving them the support and help they need. We trustees are totally committed to supporting our patients, doctors and staff through these really challenging times. He taught me hard work always pays and he never gave and never, ever give up on your dreams. I continue to live by his ethos and values, building on his dream with passion and compassion, with hard work and dedication to carry on a job he left unfinished. This is now my journey, along with my supportive trustees, to keep the Noon Legacy alive. No doubt we will face many challenges and there will be certainly good times too. I know my father is watching over us and showering his blessings.